गाइस तो हम लोग देख रहे हैं lucent gk. तो हम ancient history में पढ़ रहे थे। हम लोग ने लास्ट में बौद्ध धर्म, जैन धर्म ये सब पढ़ लिया था। आगे के कुछ धर्म बचे हैं उसको हम और देखते हैं, फिर आगे से हम मौर्य साम्राज्य वगैरह देखेंगे। तो फिर अब देखते हैं शैव धर्म। देखिए, भगवान शिव की पूजा करने वालों को शैव तथा शिव से संबंधित धर्म को शैव धर्म कहा गया। ये तो नाम से ही समझ आ रहा है कि जो शिव भगवान शिव की पूजा करते हैं उनको शैव बोलते हैं और उनसे रिलेटेड धर्म को शैव धर्म कहा गया है। शिवलिंग उपासना का प्रारंभिक पुरातात्विक साक्ष्य हड़प्पा संस्कृति के अवशेषों से मिला है। अब देखिए कितने प्राचीन समय से इसका अवशेष मिला है। तो जो शिवलिंग होता है उसकी उपासना का सबसे पहला पुरातात्विक साक्ष्य हमें हड़प्पा संस्कृति के अवशेषों से मिलता है। ऋग्वेद में शिव के लिए रुद्र नामक देवता का उल्लेख किया गया है और ऋग्वेद में शिव को क्या कहा क्या कहा गया है? रुद्र कहा गया है, ठीक है। अथर्ववेद में शिव को भव, शर्व, पशुपति, भूपति कहा गया है। तो ये याद रखिए, भव, शर्व, पशुपति और भूपति अथर्ववेद में कहा गया है, रुद्र ऋग्वेद में कहा गया है। लिंग पूजा का पहला स्पष्ट वर्णन मत्स्य पुराण में मिलता है। तो अगर क्वेश्चन आए कि लिंग पूजा का पहला स्पष्ट वर्णन किसमें है, तो मत्स्य पुराण में। महाभारत के अनुशासन पर्व से भी लिंग पूजा का वर्णन मिलता है। तो <clears throat> जो महाभारत का जो अनुशासन पर्व है उससे हमें लिंग पूजा का वर्णन मिलता है। रुद्र की पत्नी के रूप में पार्वती का नाम तैत्तिरीय आरण्यक में मिलता है, ठीक है। फैक्ट्स हैं आपको याद रखने हैं कि रुद्र की पत्नी के रूप में पार्वती का नाम जो है वो हमें तैत्तिरीय आरण्यक में मिलता है। शिव की पत्नी की सौम्य रूप है जैसे पद्मा, पार्वती, उमा, गौरी और भैरवी, ठीक है। वामन पुराण में शैव धर्म की संख्या चार बताई गई है, तो शैव संप्रदाय की संख्या चार बताई गई है। तो जो वामन पुराण है उसमें शैव संप्रदाय कितने हैं? चार हैं। पहला पशुपत, दूसरा कपालिक, तीसरा कालामुख, चौथा लिंगायत। तो चार हैं, पाशुपत, कापालिक, कालामुख और लिंगायत, ये याद रखिए। पाशुपत संप्रदाय शैवों का सर्वाधिक प्राचीन संप्रदाय है। इसके संस्थापक लकुलिश थे, जिन्हें भगवान शिव के अठारह अवतारों में से एक माना जाता है। तो जो पाशुपत संप्रदाय है वो इसमें क्या है, शैवों का सर्वाधिक प्राचीन सबसे पुराना संप्रदाय है। इसके संस्थापक थे लकुलिश, याद रखिए पशुपत संप्रदाय के संस्थापक लकुलिश थे। शाशा है दोनों में, थोड़ा सा ऐसे करके दोनों को जोड़ लीजिए, जिन्हें भगवान शिव के अठारह अवतारों में से एक माना जाता है लकुलिश को। पाशुपत संप्रदाय के अनुयायियों को पंचार्थिक कहा गया है। तो जो पाशुपत संप्रदाय सबसे पुराना है उसके अनुयायियों को हम कहते हैं पंचा पंचार्थिक बोला जाता है। इस मत का प्रमुख सैद्धांतिक ग्रंथ पाशुपत सूत्र है, ठीक है। तो ये तो आपको नाम से याद हो जाएगा कि इस मत का जो प्रमुख सैद्धांतिक ग्रंथ है वो पाशुपत सूत्र है, ठीक है, पाशुपत संप्रदाय का। श्रीकर पंडित एक विख्यात पाशुपत आचार्य थे, श्रीकर पंडित, ठीक है। अब यहाँ पे संप्रदाय उसके संस्थापक दिए गए हैं। आजीवक संप्रदाय के संस्थापक थे मखली पुत्र गोशाल, ठीक है, ये याद रखिए। घोर अक्रियावादी के संस्थापक थे पूरण कश्यप। यदच्छावाद के थे आचार्य अजीत। भौतिकवादी के थे पकुत कच्चायन, भौतिक शास्त्र के, ठीक है, भौतिक दर्शन के। और अनिश्चयवादी जो संप्रदाय था उसके संस्थापक थे संजय वेठली पुत्र, ये याद रखिए।
कपालिक संप्रदाय के स्तंभ भैरव थे। जो कपालिक संप्रदाय था उसके देव भैरव थे। इस संप्रदाय का प्रमुख प्रमुख केंद्र श्री शैल नामक स्थान पर था। जो कपालिक संप्रदाय था वो भैरव उनके देव थे, ठीक है, इस देव थे। और इनका संप्रदाय का मेन सेंटर का था श्रीशैल नामक स्थान पर था। कालामुख संप्रदाय के अनुयायियों को शिव पुराण में महाव्रतधर कहा गया है। तो जो कालामुख संप्रदाय के जो अनुयायी होते हैं, जो कालामुख संप्रदाय को मानते हैं, उनको शिव पुराण में महाव्रतधर कहा गया है। इस संप्रदाय के लोग नर कपाल में ही भोजन, जल और सुरापान करते थे। मतलब जो कंकाल होता है, ठीक है, जो आ, आ, <clears throat> मतलब जो सिर की हड्डी होती है, तो उस आ, नर का उसी में ही वो क्या होते हैं, जो खोपड़ी हो, होती है उसमें क्या है वो नर कपाल में ही भोजन, जल और सुरापान करते थे संप्रदाय के लोग। और साथ ही अपने शरीर पर चिता की भस्म मलते थे। जो चिता की जो भस्म होती है वो जो कालामुख संप्रदाय था उसके लोग अपने शरीर पर मलते थे। लिंगायत संप्रदाय दक्षिण में प्रचलित था, इसे जंगम भी कहा जाता था। अभी करंट में भी ये चल रहा था लिंगायत संप्रदाय, तो आपको पता होना चाहिए। लिंगायत संप्रदाय जो है दक्षिण में ही ज़्यादा प्रचलित था, इसे जंगम भी कहते थे। इस संप्रदाय के लोग शिवलिंग की उपासना करते थे। तो देखिए लिंगायत नाम से समझ में आ रहा है कि शिवलिंग की उपासना करते थे इस संप्रदाय के लोग। शून्य संपादने लिंगायतों का प्रमुख धार्मिक ग्रंथ है। तो लिंगायत जो है उनका प्रमुख धार्मिक ग्रंथ है शून्य संपादने, ये याद रखिए। वसव पुराण में लिंगायत संप्रदाय के प्रवर्तक अल्लभ प्रभु तथा उसके शिष्य वासव को बताया गया है। तो जो वसव पुराण है उसमें क्या है, लिंगत लिंगायत संप्रदाय के प्रवर्तक किन्हें बताया गया है, अलभ अलभ प्रभु को तथा उसके शिष्य वासव को बताया गया है, ठीक है। लिंगायत संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है, ठीक है। इस संप्रदाय को वीर शिव संप्रदाय भी कहा जाता है, तो वीर शिव संप्रदाय भी कहते हैं, इसे याद रखिए। इसके बाद देखते हैं, देखिए वासव तथा उनका भतीजा चन्ना वासव कर्नाटक के कलचुरी राजाओं के दरबार में रहते थे। जो वासव उनके भतीजे जो थे चन्ना वासव, वो कर्नाटक के जो कलचुरी राजाएं हैं, राजा थे, उनके दरबार में रहते थे। जैनों के साथ कठिन संघर्ष के उपरांत उन्होंने अपने मत की स्थापना की थी। उन्होंने जाति प्रथा का कड़ा विरोध किया, उपवास, प्रीति भोज, तीर्थ यात्रा और बलि प्रथा को अस्वीकार किया, ये ध्यान रखिए। बाल विवाह का विरोध किया और विधवा विवाह की अनुमति दी थी। दसवीं शताब्दी में मत्स्येंद्रनाथ ने नाथ संप्रदाय की स्थापना की थी। तो नाथ संप्रदाय की स्थापना मत्स्येंद्र मत्स्येंद्रनाथ ने की थी, नाम से ही याद सब याद हो जाएगा। दसवीं शताब्दी में इस संप्रदाय का व्यापक प्रचार प्रसार बाबा गोरखनाथ के समय हुआ। तो इनका व्यापक प्रचार प्रसार कब हुआ? गोरखनाथ जो बाबा थे उनके समय हुआ। गोरखनाथ ने वर्ण व्यवस्था और ब्राह्मणों के विशेष अधिकारों की आलोचना की।
तो देखिए इन्होंने क्या है, जो वर्ण व्यवस्था थी और ब्राह्मणों को जो विशेष विशेषाधिकार मिले हुए थे उसकी उन्होंने आलोचना की थी। उनके द्वारा प्रतिपादित सिद्धांत को तंत्र कहा जाता है। उन्होंने जो सिद्धांत दिया उसको तंत्र कहा कहते हैं। इसकी सदस्यता बिना जाति भेद सबके लिए खुली थी, सब इसकी सदस्यता ले सकते थे नाथ संप्रदाय की। दक्षिण भारत में दक्षिण भारत में शैव धर्म चालुक्य, राष्ट्रकूट, पल्लव एवं चोलों के समय लोकप्रिय था। तो दक्षिण भारत में जो शैव धर्म था, जब चालुक्य थे, राष्ट्रकूट, पल्लव, चोल थे, उस समय ये लोकप्रिय था। पल्लव काल में शैव धर्म का प्रचार प्रसार नयनारों द्वारा किया गया। तो पल्लव काल में जो शैव धर्म का प्रचार प्रसार नयनारों द्वारा किया गया। और नयनार संतों की संख्या 63 थी, जिनमें अपार, तिरुज्ञान, संबंदर, सुंदर मूर्ति आदि के नाम उल्लेखनीय हैं। ठीक है, तो देखिए ऐसे याद रख लीजिए कि शिव जी हैं, उनके बड़े बड़े नयन हैं, तो इस तरीके से नयनार जो थे उन्होंने क्या है शैव धर्म का प्रचार प्रसार किया, जिनकी संख्या 63 बहुत ज़्यादा थी, जिनमें अपार, तिरुज्ञान, संबर, सुंदर मूर्ति मेन थे। ठीक है, एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण राष्ट्रकूटों ने राष्ट्रकूटों ने करवाया। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि एलोरा के जो प्रसिद्ध कैलाश मंदिर है उसका निर्माण राष्ट्रकूटों ने करवाया था। चोल शासक राजराज प्रथम ने तंजौर में प्रसिद्ध राजराजेश्वर शैव मंदिर का निर्माण करवाया। तो चोल शासक था राजराज प्रथम, उसने क्या है तंजौर में प्रसिद्ध जो राजराजेश्वर शैव मंदिर है उसका निर्माण कराया। देखिए नाम से याद जाएगा, राजराज प्रथम ने राजराजेश्वर शैव मंदिर का निर्माण कराया। ठीक है, बस ये चोल शासक था और ये तंजौर में था मंदिर, जिसे बृहदीश्वर मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। कुषाण शासकों की मुद्राओं पर शिव एवं नंदी का एक साथ अंकन प्राप्त होता है। तो जो कुषाण शासक है उनकी जो मुद्राएं थी उस पर शिव और नंदी का एक साथ अंकन था, प्राप्त में होता है। ठीक है, पशु अब नोट देखते हैं पशुपतिनाथ मंदिर जो है नेपाल की राजधानी काठमांडू से तीन किलोमीटर उत्तर पश्चिम में बागमती नदी के किनारे देवपाटन गांव में स्थित एक शिव मंदिर है। नेपाल के धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र बनने से पहले यह मंदिर राष्ट्रीय देवता भगवान पशुपतिनाथ का मुख्य निवास माना जाता था। इस मंदिर परिसर को सन 1979 में यूनेस्को विश्व सांस्कृतिक विरासत स्थल के रूप में सूचीबद्ध किया गया। मुख्य मंदिर का निर्माण कल निर्माण वास्तुकला की नेपाली पैगोड़ा शैली में हुआ, ये याद रखिए। अब हम आगे देखते हैं। अब देखते हैं वैष्णव धर्म। वैष्णव धर्म के विषय में प्रारंभिक जानकारी उपनिषदों से मिलती है। तो इस धर्म के बारे में हमें सबसे पहले जानकारी उपनिषदों से मिलती है। इसका विकास भगवत धर्म से हुआ, तो भगवत धर्म से इसका विकास हुआ। नारायण के पूजक मूलतः पंचरात्र कह, कहे जाते हैं। तो जो नारायण के पूजक होते हैं वो पंचरात्र कहे जाते हैं। वैष्णव धर्म के प्रवर्तक कृष्ण थे। तो इसके प्रवर्तक जो वैष्णव धर्म है कृष्ण थे, जो वृषण वृषण कबीले के थे और जिनका निवास स्थान मथुरा था। तो इनके प्रवर्तक कृष्ण थे, वो वृषण कबीले से थे, उनका निवास स्थान मथुरा था।
कृष्ण का उल्लेख सर्वप्रथम छांदोग्य उपनिषद में देवकी पुत्र और अंगिरस के शिष्य के रूप में हुआ है। तो कृष्ण का सबसे पहले उल्लेख मिलता है छांदोग्य उपनिषद में देवकी पुत्र और अंगिरस के शिष्य के रूप में। वासुदेव कृष्ण का सबसे प्रारंभिक अभिलेखीय उल्लेख बेसनगर स्तंभ अभिलेख में पाया गया है। जो वासुदेव कृष्ण है उनका सबसे पहले उल्लेख हमें बेसनगर स्तंभ अभिलेख में मिलता है। विष्णु के दस अवतारों का उल्लेख मत्स्य पुराण में मिलता है। अब देखिए जो मेन मेन चीज़ें हैं वो हमें कहाँ मिलती है, तो विष्णु के दस अवतारों का उल्लेख हमें मत्स्य पुराण में मिलता है। दस अवतार इस प्रकार हैं: मत्स्य, कूर्म, वराह, नृसिंह, वामन, पशु, परशुराम, राम, बलराम, बुद्ध और कल्कि। ठीक है, तो इनके ये दस अवतारों के नाम हैं। गुप्तकाल में विष्णु का वराह अवतार सर्वाधिक प्रसिद्ध था। तो गुप्तकाल में विष्णु का जो वाराह अवतार था वो सर्वाधिक प्रसिद्ध था। वैष्णव धर्म में ईश्वर को प्राप्त करने के लिए सर्वाधिक महत्व भक्ति को दिया गया है। ठीक है, भक्ति को इसमें महत्व दिया गया है। भगवान विष्णु के सुदर्शन चक्र में छह तीलियां हैं। अब देखिए प्रमुख संप्रदाय, मत और उसके आचार। वैष्णव संप्रदाय जो है उसका मत है विशिष्टाद्वैतवाद। ठीक है, याद रखिए। आचार्य रामानुज थे, विशिष्टाद्वैतवाद रामानुज थे। इस पर अभी रामानुज, ठीक है, इन पे क्वेश्चंस भी आए हैं एग्जाम्स में, ध्यान रखिए। ब्रह्म संप्रदाय जो है वो द्वैत मत है उसका, उसके आचार्य आनंद तीर्थ थे। रुद्र संप्रदाय शुद्धाद्वैत है, इसके आचार्य वल्लभाचार्य थे। सनक संप्रदाय का मत है द्वैताद्वैतवाद, इसके आचार्य निम्बार्क थे। कुछ ट्रिक बनाइए, याद करिए, कैसे भी इनको याद करना हो है हमने। प्रमुख संप्रदाय संस्थापक और पुस्तक, ठीक है। बरकरी जो संप्रदाय था उसके संस्थापक नामदेव थे। श्री वैष्णव संप्रदाय के संस्थापक रामानुज थे, पुस्तक ब्रह्मसूत्र है। परमार्थ संप्रदाय के संस्थापक रामदास थे, पुस्तक दासबोध है। रामभक्त संप्रदाय के संस्थापक रामानंद थे, पुस्तक अध्यात्म रामायण है। नोट दिया है कि अंकोर वाट का मंदिर कंबोडिया कंबोज के राजा सूर्यवर्मा द्वितीय जो ग्यारह सौ तेरहवीं ईस्वी से ग्यारह सौ पचास ईस्वी में ने ईस्वी में ने बनवाया था। तो अंकोर वाट का मंदिर जो कंबोडिया में है वो राजा सूर्यवर्मा द्वितीय ने बनवाया था। इस मंदिर में लगभग टेन पॉइंट फाइव फीट ऊंची भगवान विष्णु की मूर्ति स्थापित है। अब हम नेक्स्ट देखते हैं इस्लाम धर्म के बारे में। वैष्णव धर्म हो गया तो इस्लाम धर्म के संस्थापक हजरत मोहम्मद साहब थे। तो इसके संस्थापक कौन थे? हजरत मोहम्मद साहब। हजरत मोहम्मद साहब का जन्म पाँच सौ सत्तर ईस्वी में मक्का के प्रमुख कुरैश कबीले में हुआ। तो उनका जन्म जो है मक्का में कुरैश कबीले में हुआ। उनके पिता अब्दुल्ला और माता अमीना थी। उनके पिता का नाम अब्दुल्ला था और माता का नाम अमीना थी। उनका लाल उनका लालन पालन उनके चाचा अबू तालिब ने किया था। हजरत मोहम्मद साहब को 610 ईस्वी में मक्का के पास हीरा नामक गुफा में ज्ञान की प्राप्ति हुई। तो उन्हें मक्का के पास जो हीरा नामक गुफा थी उसमें ज्ञान की प्राप्ति हुई।
24 सितंबर 622 ईस्वी को पैगंबर के मक्का से मदीना की यात्रा इस्लाम जगत में मुस्लिम संवत, हिजरी संवत के नाम से जाना जाता है। तो जब उन्हें पैगंबर से पैगंबर के मक्का से मदीना की जो यात्रा है वो इस्लाम जगत में मुस्लिम संवत, जो हिजरी संवत है, उसके नाम से जाना जाता है। मोहम्मद की शादी 25 वर्ष की अवस्था में खदीजा नामक विधवा के साथ हुई। तो इनकी शादी जो है वो खदीजा नामक विधवा के साथ हुई थी। मोहम्मद की पुत्री का नाम फ़ातिमा और दामाद का नाम अली था। इनके पुत्री का नाम फ़ातिमा था और दामाद का नाम अली था। देवदूत जिब्रियल, गैब्रियल ने पैगंबर मोहम्मद साहब को कुरान अरबी भाषा में संप्रेषित की। कुरान इस्लाम धर्म का एक पवित्र ग्रंथ है। तो जो देवदूत था गैब्रियल, ठीक है, उसने जो है पैगंबर मोहम्मद साहब को कुरान अरबी भाषा में संप्रेषित की थी। कुरान इस्लाम धर्म का पवित्र ग्रंथ है। यह पवित्र ग्रंथ 114 अध्यायों में बटी बटी हुई है। इसमें छः हज़ार तीन सौ साठ पद हैं, ठीक है। पैगंबर मोहम्मद साहब ने कुरान की शिक्षाओं का उपदेश दिया। तो उन्होंने क्या है, जो कुरान की शिक्षाओं का उपदेश दिया। हज़रत मोहम्मद साहब की मृत्यु आठ जून छः सौ बत्तीस ईस्वी को हुई। इन्हें मदीना में दफनाया गया। मोहम्मद साहब की मृत्यु के बाद इस्लाम सुन्नी और तथा शिया नामक दो पंथों में विभाजित हो गया। तो इसके बाद जो इस्लाम धर्म था वो सुन्नी और शिया दो पंथों में बट गया। सुन्नी उन्हें कहते हैं जो सुन्ना में विश्वास करते हैं। सुन्ना पैगम्बर मोहम्मद साहब के कथनों और कार्यों का विवरण है। तो सुन्नी, आपने सुना होगा सुन्नी शिया, तो सुन्नी उन्हें कहते हैं जो सुन्ना में विश्वास करते हैं। सुन्ना क्या है? पैगम्बर मोहम्मद साहब के कथनों और कार्यों का विवरण है। जो शिया होते हैं वो क्या है, अली की शिक्षा में विश्वास करते हैं तथा उन्हें मोहम्मद साहब का न्याय सम्मत उत्तराधिकार मानते हैं। अली मोहम्मद साहब के दामाद थे, तो वो जो शिया होते हैं वो अली की शिक्षा में विश्वास करते हैं, ठीक है। अली जो है मोहम्मद साहब के दामाद थे। अली ने छः सौ इकसठ ईस्वी, अली की छः सौ इकसठ ईस्वी में हत्या कर दी गई थी। अली के पुत्र हुसैन की हत्या 680 ईस्वी में करबला इराक नामक स्थान पर कर दी गई थी, तो उनकी हत्या कर दी गई थी। इन दोनों हत्या ने शिया को निश्चित मत का रूप दे दिया। पैगंबर मोहम्मद साहब ने उत्तराधिकार साहब के उत्तराधिकारी खलीफा कहलाए। तो जो पैगंबर मोहम्मद साहब थे उनके जो उत्तराधिकारी थे वो खलीफा कहलाए। आपने <clears throat> आंदोलन, खिलाफत आंदोलन सुना होगा जो खलीफा से रिलेटेड था, ठीक है। तो यहाँ से आप चीज़ों को समझ सकते हैं। इस्लाम जगत में खलीफा पद उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी तक रहा। उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में इसे तुर्की के शासक मुस्तफ़ा कमाल पाशा ने समाप्त कर दिया, ठीक है, जिसके साथ हमारा खिलाफत आंदोलन भी समाप्त हो गया था। तो ठीक है, ये तुर्की ने इस पद को समाप्त कर दिया। इसके बाद देखते हैं, इब्न ईशाक ने सर्वप्रथम पैगंबर साहब का जीवन चरित्र लिखा। तो उनका जीवन चरित्र इब्न ईशाक ने लिखा। मोहम्मद साहब पैगंबर के जन्मदिन पर ईद मिलाद उल नबी पर मनाया जाता है, ठीक है। अब उनके जब भी आप अब देखें कि ईद मिलाद उल नबी पर्व है तो याद रखिए कि वो मोहम्मद पैगंबर मोहम्मद साहब पैगंबर पैगंबर के जन्मदिन पर ये मनाया जाता है। भारत में सर्वप्रथम इस्लाम का आगमन अरबों के जरिए हुआ। तो सबसे पहले भारत में इस्लाम अरबों के जरिए आया था। सात सौ बारह ईस्वी में अरबों ने सिंध जीत लिया और सबसे पहले भारत के इसी भाग में इस्लाम एक महत्वपूर्ण धर्म बना।
तो क्या हुआ कि सात सौ बारह ईस्वी में अरबों ने क्या है सिंध पे जीत ली थी, है तो इस तो सबसे पहले भारत के इसी भाग में जो है इस्लाम एक महत्वपूर्ण धर्म बना था। नमाज के दौरान मुसलमान मक्का की तरफ मुँह करके खड़े होते हैं। भारत में मक्का पश्चिम की ओर पड़ता है। मक्का की ओर दिशा को किबला कहा जाता है, ठीक है। तो जो जब नमाज़ होती है तो मुसलमान जो है मक्का की तरफ मुँह करके खड़े होते हैं और वो कहाँ, भारत में कहाँ पश्चिम की ओर पड़ता है, उस दिशा को किबला कहा जाता है। अब आगे देखेंगे ईसाई धर्म, ठीक है। ईसाई धर्म के संस्थापक ईसा मसीह और प्रमुख ग्रंथ बाइबल है। तो ईसाई धर्म के संस्थापक ईसा मसीह है और प्रमुख ग्रंथ इनका बाइबल है। ईसा मसीह का जन्म जेरूसलम के निकट बैथलेहम नामक स्थान पर हुआ। तो इनका जन्म कहाँ हुआ? जेरूसलम के निकट बैथलेहम स्थान पर। ईसा के जन्म दिवस को क्रिसमस के रूप में मनाया जाता है। अभी अपने सबने पच्चीस दिसंबर को क्रिसमस मनाया होगा, तो उनके जन्मदिन पर क्रिसमस मनाते हैं। ईसा मसीह की माता का नाम मैरी और पिता का नाम जोसेफ था। ठीक है, इनके पिता, माता का नाम मैरी था और पिता का नाम जोसेफ था। ईसा ने अपने जीवन के प्रथम तीस वर्ष एक बड़ई के रूप में बैथलेहम के निकट नाजरेत इसराइल इज़राइल में बिताए। तो इन्होंने अपने स्टार्टिंग के थर्टी ईयर्स एक बड़ाई के रूप में बिताए। ईसा मसीह के प्रथम दो शिष्य थे एंड्रूज और पीटर। इनके दो शिष्य थे एंड्रूज और पीटर। ईसा मसीह को सूली पर रोमन गवर्नर पॉन्टियस ने चढ़ाया था, ठीक है। तो क्रॉस आपने देखा होगा, तो इनको सूली पर रोमन गवर्नर गवर्नर जो था पोंटियस उसने चढ़ाया था। ईसा मसीह को थर्टी थ्री ईस्वी में सूली पर चढ़ाया गया, ठीक है, तैंतीस ईस्वी में। ईसाई धर्म का आ, सबसे पवित्र चिन्ह क्रॉस है, आपने देखा होगा। ईसाई त्रित त्रित्व में विश्वास रखते हैं, वह है ईश्वर पिता, ईश्वर पुत्र, ईश्वर पवित्र आत्मा, ठीक है। यानी कि ईश्वर पिता है, ईश्वर पुत्र है, ईशा और ईश्वर पवित्र आत्मा है। बारहवीं सदी में फ्रांस में आरंभिक भवनों की तुलना में अधिक ऊंचे और हल्के चर्चों के निर्माण प्रारंभ हुए। वास्तुकला की शैली गोथिक नाम से जानी जाती है। इस वास्तुकलात्मक शैली के सर्वोत्कृष्ट उदाहरणों में एक पेरिस का नोट्रेडम चर्च है। अब देखते हैं पारसी धर्म। पारसी धर्म के पैगंबर जरथुस्त्र ईरानी थे, ठीक है। इनके पैगंबर जरथुस्त्र थे। इनके शिष्याओं इनकी शिक्षाओं का संकलन जेंदा अवेस्ता नामक ग्रंथ में है। तो जेंदा अवेस्ता नामक ग्रंथ में इनकी शिक्षाएं दी हैं, जो पारसियों का धार्मिक ग्रंथ है, जेंदा अवेस्ता, याद रखिए। इनकी मूल शिक्षा का सूत्र है सद्विचार, सद्वचन, सत्कार्य, ठीक है। सद्विचार रखना चाहिए, सद्वचन, अच्छे वचन बोलना चाहिए और अच्छा कार्य करना चाहिए, सबको ही करना चाहिए। इसके अनुयायी एक ईश्वर अहोर को मानते हैं, सॉरी, इसके अनुयायी एक ईश्वर अहोर को मानते हैं, ये एक ईश्वर अहोर को मानते हैं। इस धर्म के अनुयायियों को अग्नि पूजक भी कहा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे सारे धर्म हो गए। देखिए ज़्यादातर क्वेश्चन जैन धर्म, जो बौद्ध धर्म है उनसे आते हैं, इनसे भी कुछ क्वेश्चन आ सकते हैं। इसके बाद हम अपना आगे की चीज़ जो मगध राज है, मौर्य साम्राज्य है, थोड़े और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स नेक्स्ट टाइम देखेंगे। Thank you.